हेलो एवरीवन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम 10th class का geography डिस्कस कर रहे हैं। chapter का नाम है सियाहत, नकल व हमल और मवासलात। आज का वीडियो क्वेश्चन एंड आंसर्स का Part-2 है। Part-1 में जो है हम बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। आज हम Part-2 में जोड़ियाँ, वजाहत और फ़र्क वाज़ेह कीजिए जैसे क्वेश्चंस देखेंगे। So let's come to the today's topic. So यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन है कि मुनासिब जोड़ियाँ लगाइए। सो इसका आंसर है कि ट्रांस अमेजोनियन रास्ता ये अहम सड़क या अहम रास्ता है। सड़कों के ज़रिए नकल व हमल ये है सुनहरी चौगोशा शाहरा। रियो दी जनेरो तो ये हम chapter में देख चुके हैं कि ये जो है ब्राज़ील का सियाहत का मशहूर मुकाम है। मनमाड़ जो है भारत का रेलवे स्टेशन है। ओके, अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि फ़र्क वाज़ेह कीजिए। तो इसमें अलीफ है दरियाए अमेज़न और दरियाए गंगा में आबी नकल व हमल। सो इन दोनों के दरमियान आपको जो है फ़र्क बताना है। सो आइए देखते हैं इसका आंसर। अब यहाँ पर सबसे पहले हम दरियाए अमेज़न देखते हैं कि दरियाए अमेज़न में ज़्यादातर बैनुल अक़वामी आबी नकल व हमल की जाती हैं और दरियाए गंगा में जो है अंदरूनी आबी नकल व हमल की जाती हैं, यानी कि मुल्क के अंदर ही की जाती हैं। अब दरियाए अमेज़न में जो है नकल व हमल का तनासुब बहुत ज़्यादा है और दरियाए गंगा में की जाने वाली जो आबी नकल व हमल है उसका तनासुब अमेज़न की दरिया से कम है। अब यहाँ पर आप और भी कुछ पॉइंट ऐड कर सकते हैं कि जो दरियाए अमेज़न है वो ब्राज़ील से निकलती हैं और बहुत सारे ममालिक को ये क्रॉस करती हैं, बहुत सारे ममालिक से होकर गुजरती हैं। और इसके साथ साथ जो दरियाए अमेज़न है उसमें पानी का बहाव बहुत तेज़ है, जिसकी वजह से यहाँ पे नकल व हमल ज़्यादा पैमाने पर होती है। और इसके बरक्स जो दरियाए गंगा है वो भारत से बांग्लादेश तक बहती हैं और यहाँ पर पानी की रफ्तार सुस्त होती है, इसलिए यहाँ पर ज़्यादातर जो है अंदरूनी तिजारत की जाती है। ओके, अब इसके बाद ब्राज़ील और भारत के शोबे मवासलात के दरमियान फ़र्क बताना है। अब यहाँ पर बताया गया है कि ब्राज़ील में मवासलात बहुत ज़्यादा तरक्की याफ्ता है और भारत में कम तरक्की याफ्ता है। अब ब्राज़ील में ऐसा इसलिए है क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा modern technology, mobile phone, social media का इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए वहाँ पर जो है मवासलात तरक्की याफ्ता हैं। यही पॉइंट जो है नीचे डिस्क्राइब किया गया है कि ब्राज़ील में अंदाज़न 45% से ज़्यादा आबादी मवासलात के लिए इंटरनेट का इस्तेमाल करती हैं और भारत में जो है सिर्फ 30% आबादी ही मवासलात के लिए इंटरनेट का इस्तेमाल करती हैं। ओके, अब इसके बाद जीम में भारत के और ब्राज़ील के मियारी वक्त के दरमियान फ़र्क बताना है। सो आइए देखते हैं। अब जो भारत का मियारी वक्त है वो आलमी मियारी वक्त से साढ़े पाँच घंटे मतलब पाँच घंटे तीस मिनट आगे है और ब्राज़ील का मियारी वक्त आलमी मियारी वक्त से तीन घंटे पीछे है। इसके बाद सेकेंड पॉइंट दिया गया है कि भारत का मियारी वक्त ब्राज़ील के मियारी वक्त से आठ घंटे तीस मिनट आगे है और ब्राज़ील का मियारी वक्त भारत के मियारी वक्त से आठ घंटे तीस मिनट पीछे है। तो अब यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि ये घंटे और मिनट आए कहाँ से। इसके लिए जो है आप chapter एक्सप्लेनेशन का वीडियो ज़रूर देखिए। वहाँ पर हमने अच्छे से समझा है कि जो ममालिक मगरिब में आते हैं वहाँ पर जो है टाइम पीछे चलता है, माइनस में होता है, और जो ममालिक मशरिक में आते हैं वहाँ पर टाइम प्लस में चलता है, यानी कि आगे होता है। सो भारत जो है मशरिक में आता है, इसलिए यहाँ का टाइम प्लस में है।
अब इसके बाद अगला क्वेश्चन है, नोट लिखिए, जिसमें सबसे पहले है जदीद मवासलात। सो आइए इसकी नोट देखते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है कि मवासलात क्या होता है। मवासलात मतलब कि कम्युनिकेशन, अपनी प्रोडक्ट की, अपनी पैदावार की, अपनी फ़सल की जो इन्फॉर्मेशन है, मालूमात है, एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाना। सो इस आंसर को बिल्कुल आप अपने अल्फाज में लिख सकते हैं कि आजकल जो है कंप्यूटर, मोबाइल, इंटरनेट और मसनूई सैटेलाइट वगैरह की मदद से मवासलात की जाती हैं। और अब इसके बाद जो जदीद मवासलात है वो कम खर्च की और ज़्यादा मौसर है, यानी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। भारत में मवासलात की जो सनअत है बहुत तेज़ रफ्तारी से तरक्की कर रही है, क्योंकि भारत में सबसे ज़्यादा स्मार्टफोन और इंटरनेट का इस्तेमाल किया जाता है। मुल्की टेक्नोलॉजी की मदद से तैयार किए गए मसनूई सैयारचे और उन्हें दागने की तकनीक के इस्तेमाल की वजह से भी मवासलाती शोबे में तरक्की हो रही है। तो इसी तरह जो है आप ये आंसर लिख सकते हैं। अब इसके बाद अगली नोट है कि भारत में फ़िज़ाई नकल व हमल। तो यहाँ पे बताया गया है कि ब्राज़ील के मुकाबले में भारत में बैनुल अक़वामी नकल व हमल में ज़्यादा तरक्की हुई है, क्योंकि ब्राज़ील में जो है हम पहले भी देख चुके हैं कि वहाँ पर अमेज़ोन के घने जंगलात हैं, पहाड़ी सिलसिले हैं, जिसकी वजह से वहाँ पे फ़िज़ाई नकल व हमल में भारत के मुकाबले कम तरक्की हुई है। अब इसके बाद भारत में बैनुल अक़वामी हवाई नकल व हमल के साथ साथ अंदरून मुल्क हवाई रास्तों में भी बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हुआ है। उसी के साथ साथ भारत के जो अहम शहर हैं वो एक दूसरे से हवाई रास्तों के ज़रिए जुड़े हुए हैं और ये जो भारत के अहम शहर हैं वो दुनिया के दीगर ममालिक के अहम शहरों से जुड़े हुए हैं, ठीक है। इसके बाद चंद अहम हवाई अड्डों के नाम दिए गए हैं जिसे हम मैप में भी अच्छी तरीके से देख चुके हैं। सो आप इस तरह से ये नोट लिख सकते हैं। इसके बाद अगली नोट है कुदरती साख्त और अंदरूनी आबी नकल हमल। सो इन दोनों के दरमियान आपको ताल्लुक़ बताना है। तो कुदरती साख्त मतलब कि जो भी उस इलाके की जुग्राफियाई अवामिल है। सो कुदरती साख्त और अंदरूनी आबी नकल हमल के दरमियान गहरा ताल्लुक़ है। किसी भी इलाके के जो है नशेब व फराज, दरिया और तालाबों के अगर किनारे तंग होते हैं और नदियों और घाटियों में पानी की रफ्तार तेज़ होती है, दरियाओं के रास्ते में जो है नशेब व फराज की वजह से आबशार पैदा हो जाते हैं और कई बार जो है दरियाओं में सैलाब आ जाता है। तो इन तमाम वजूहात की वजह से जो है नकल व हमल में रुकावट पैदा हो जाती है। अब इसके बाद जहाँ पर नशेबी इलाके यानी एक जैसे इलाके नदी और दरियाओं के किनारे चौड़े होते हैं और दरियाओं में जो है पानी की रफ्तार सुस्त होती है, वहाँ पर जो है बड़े पैमाने पर अंदरूनी आबी नकल व हमल होती हैं। हमारे भारत में जो है तमाम अहम नदियों में अंदरूनी आबी आमदरफ्त होती हैं। अब इसके बाद लास्ट नोट है कि मियारी वक्त के इस्तेमाल के फ़ायदे बताइए। सो यहाँ पे इसका आंसर आएगा कि अगर किसी भी मुल्क की तूलुल बलदी वसत बहुत ज़्यादा होंगी तो उसके मशरिक और मगरिबी हिस्सों में वक्त में ज़्यादा फ़र्क हो सकता है। फॉर एग्ज़ाम्पल आप देखेंगे कि ब्राज़ील को हमने मैप के थ्रू चैप्टर में समझा था कि ब्राज़ील के मशरिक से लेकर मगरिब के इलाकों के दरमियान में जो है दो से तीन घंटे का फ़र्क होता है। सो जिन ममालिक की वसत बहुत ज़्यादा होती है वहाँ पर जो है मियारी वक्त की बहुत ज़्यादा अहमियत होती है। अब इसके बाद बताया गया है कि मियारी वक्त के लिहाज से ही मुल्क के तमाम हिस्सों में मुकामी औकात मुकर्रर किए जाते हैं, मतलब कि हर इलाके का जो है टाइम फ़िक्स किया जाता है। अब इसके बाद थर्ड पॉइंट दिया गया है कि मियारी वक्त के लिहाज से ही रेलवे और हवाई आमोदरफ्त के सफ़र के टाइम टेबल बनाए जाते हैं। उसके अलावा जो है मेयारी वक्त का इस्तेमाल करके मुल्क के मुख्तलिफ़ हिस्सों में मसलन बैंक, स्कूल, कॉलेज, अस्पताल वगैरह में जो है कामकाज में सहूलत मिलती है। ओके, अब इसके बाद हम अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि मंदरजा ज़ैल सवालों के जवाब तफसील से लिखिए। तो इसमें जो है हर एक सवाल चार नंबर के लिए पूछा जाता है। इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है कि ब्राज़ील की आबी नकल व हमल के ताल्लुक से बहस कीजिए। सो आइए इसका आंसर देखते हैं। अब इसमें बताया गया है कि ब्राज़ील के कई दरिया जो है शुमाल की तरफ बहते हैं और कुछ दरिया जो है जुनूब की तरफ बहते हैं। सो ब्राज़ील में शुमाल की तरफ जो है दरिया अमेज़न है, जिसका बहुत बड़ा हिस्सा जो है आबी नकल व हमल के लिए इस्तेमाल होता है। अब इसके बाद थर्ड पॉइंट में दिया गया है कि दरियाए अमेज़न से लेकर पेरू मुल्क के मुकाम इक्वेटास तक तिजारती पैमाने पर आबी नकल व हमल की जाती है। तो यहाँ पर जो है कुछ मुल्क के और दरियाओं के नाम दिए गए हैं जो कि आपको लर्न करने पड़ेंगे। तो ये जो आबी रास्ता है ये दुनिया के सबसे तवील आबी रास्तों में इसका शुमार होता है, ठीक है। अब ब्राज़ील में जो दरियाए पिराना है वो भी जो है आबी आमद रफ्त के लिए इस्तेमाल होती है। अब इसके बाद अगला पॉइंट है कि ब्राज़ील में साओ फ्रांसिस्को दरिया के मनबे के करीब तकरीबन ढाई सौ किलोमीटर का हिस्सा आबी नकल व हमल के लिए मौजू है और ब्राज़ील के साहिली इलाकों में भी समंदर के रास्ते आबी नकल व हमल की जाती है, यानी कि ब्राज़ील में आबी नकल व हमल को फ़रोख्त हासिल हुआ है। अब इसके बाद सेकेंड क्वेश्चन है कि भारत के सियाहती पेशे की खुसूसियात वाज़ेह कीजिए। सो इसमें हम बता सकते हैं कि भारत में जो है सियाहत एक अहम पेशा है। यहाँ पर जो है तारीख़ी व तहज़ीबी मुकामात है, बहुत सारे मंदिर हैं, गारे हैं, साफ़ सुथरे समंदरी साहिल हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के जानवर, परिंदे और कौमी पार्क जो है भारत में सयाहों की कशिश का मरकज़ बन रहे हैं। इसके अलावा जो है तहज़ीबी मुकामात की सैर करने और तिब्बी सहूलियात से फ़ायदा उठाने, मतलब कि जो भी इंडिया में मेडिकल फैसिलिटी है उससे फ़ायदा उठाने के मकसद से जो है गैर मुल्की सयाह भारत की तरफ रुख कर रहे हैं। इसके अलावा 2010 के बाद जो है बैनुल अक़वामी सयाहों की तादाद में भारत में इजाफ़ा हुआ है और दौरे जदीद में भारत में माहौलियाती दोस्त सियाहत पर ज़ोर दिया जा रहा है, मतलब कि माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ पर ज़्यादा ज़ोर दिया जा रहा है।
सो now यहाँ पर इस chapter से related question and answers complete होते हैं। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। So thanks for watching the today's video.